इंफ्लेटर यूज करने की छोटी से टेप जब भी आप एक टायर में हवा भर लें उसके बाद दूसरे टायर में जब हवा भरने लगें उसके बीच में पांच से दस मिनट का गैप रखिए क्योंकि इंफ्लेटर बहुत जादा हीट हो जाता है चाहिक कोई सी भी कंपनी का हो जितना मर्दी हेवी ड्यूटी हो होता तो पोटेबल चोटा साही और बहुत जादा काम कर रहा है इसलिए अगर आप चाहते हैं आप पर इंफ्लेटर ज्यादा दिन चले तो कम से कम पांच मिनट का गैप जरूर रखें एक टायर में हावा बरने के बाद दूसरे टायर स और झाथ?